Hello everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे 9 अप्रैल का most important current affairs. Friends, current affair के साथ साथ इस क्लास में हम लोग स्टैटिक gk भी कवर करेंगे, साथ ही कल की क्लास का क्विक रिवीजन भी कराया जाएगा। क्लास के लास्ट में कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। तो चलिए डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। किस राज्य की विधानसभा द्वारा सतलज यमुना लिंक नहर को पूरा करने की मांग को लेकर एक प्रस्ताव पारित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, हरियाणा विधानसभा द्वारा। आइए डिस्कस करेंगे इस प्रस्ताव के बारे में। इसके पूरा हो जाने के बाद यह नहर हरियाणा और पंजाब के बीच रावी और ब्यास नदियों के पानी को साझा करने में सक्षम होगी। प्रस्तावित सतलज यमुना लिंक नहर की लंबाई कितनी है? 214 किलोमीटर, जो कि सतलज और यमुना नदी को आपस में जोड़ती है। जैसा कि आप सभी इस पिक में देख सकते हैं, ये है यमुना नदी जबकि ये है सतलज नदी। दोनों को किसके माध्यम से जोड़ा जा रहा है? एक नहर के माध्यम से दोनों नदियों को आपस में जोड़ा जा रहा है। अब डिस्कस कर लेते हैं सतलज यमुना नदी के बारे में, क्योंकि चर्चा में बनी हुई है तो एग्जाम में पूछी जा सकती है। सतलज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से इसका उद्गम होता है। सतलज नदी के प्राचीन नाम क्या है? सतुर्दी जराद्रोस, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। सतलज नदी के पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले फिरोजपुर जिले के हरिके में कौन सी नदी सतलज में आकर मिलती है? तो फ्रेंड्स याद रखना है ब्यास नदी। झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज किस नदी की मुख्य सहायक नदियां हैं? सिंधु नदी की। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है। यमुना नदी का उद्गम कहाँ से होता है? उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के बंदरपूंछ चोटी से इसका उद्गम होता है। यमुना की प्रमुख सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं? टोंस नदी, चंबल नदी, बेतवा नदी तथा केन नदी। यमुना कहाँ बहती है? तो फ्रेंड्स देख लेते हैं। उत्तराखंड से होते हुए हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बहते हुए प्रयागराज नदी गंगा प्रयागराज में गंगा नदी में मिल जाती है। सिंधु जल समझौता किन दो देशों के बीच हुआ था? भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था 1960 में। डेट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सिंधु नदी तंत्र में मुख्यतः कितनी नदियां शामिल हैं? कुल छह, सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलज नदी। 19 सितंबर 1960 को किसकी मध्यस्थता के माध्यम से भारत और पाकिस्तान के बीच कराची यानी कि पाकिस्तान में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? वर्ल्ड बैंक की मध्यस्थता से।
आगे डिस्कस करेंगे, इस समझौते के तहत सिंधु नदी तंत्र की तीन पूर्वी नदियां रावी, सतलज, ब्यास के जल पर भारत को पूरा अधिकार दिया गया, जबकि तीन पश्चिमी नदियां झेलम, चिनाब और सिंधु के जल पर पाकिस्तान को पूरा अधिकार दिया गया। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। साथ ही क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना शुरू की है? तो इस योजना की शुरुआत की गई है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? शिवराज सिंह चौहान। फ्रेंड्स, डिस्कस कर लेते हैं इस योजना के बारे में क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। इस योजना के तहत युवाओं को स्वरोजगार के लिए एक लाख रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा। इस योजना की अनूठी विशेषता यह है कि राज्य सरकार तीन प्रतिशत ब्याज सब्सिडी के साथ बैंक गारंटी भी प्रदान करेगी। एमपी के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान उद्योग क्रांति योजना पहली बार नवंबर उन 2021 में पेश की गई थी, लेकिन इसे कभी लागू नहीं किया गया। अब डिस्कस कर लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में, यानी कि Madhya Pradesh latest current affair. India state of forest report 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे अधिक वन किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। किस केंद्रीय जेल ने अपना रेडियो चैनल शुरू किया है? इंदौर की सेंट्रल जेल ने। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन करेगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के भोपाल में इनका आयोजन किया जाएगा। मध्य प्रदेश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के तहत देश का वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु उत्प्रेरक कार्यक्रम में सूचीबद्ध होने वाला एकमात्र भारतीय शहर कौन सा है? इंदौर। भारत में सर्वाधिक टाइगर कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में। किस राज्य सरकार ने छात्राओं को कॉलेज में प्रवेश करने पर लाडली लक्ष्मी योजना के तहत बीस हजार रुपये देने की घोषणा की है? मध्य प्रदेश सरकार ने। किसने खेल के क्षेत्र में एक व्यापक प्रतिभा खोज अभियान शुरू किया है? मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, खबरों में रही नीली नील नदी का उद्गम किस देश से होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए इथोपिया से। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस नदी के बारे में कि ये चर्चा में क्यों बनी हुई है।
नीली नील नदी की, नील नदी की सहायक नीली नील नदी इथोपिया में टाना झील से निकलती है। कहाँ से निकलती है फ्रेंड? टाना झील से, और इथोपिया और सूडान से होकर जाती है। सूडान के सेन्नार प्रांत में नीली नील नदी पर हुई एक जहाज दुर्घटना में तेईस लोगों की मौत हो गई है, जिनमें सभी महिलाएं थीं। नीली नील नदी अफ्रीका, अफ्रीकी देशों में लोगों और सामानों के लिए एक महत्वपूर्ण परिवहन मार्ग है। इथोपिया की राजधानी है अदिस अबाबा, जबकि मुद्रा है बिरर। अब मैप में समझेंगे इस नदी के बारे में। फ्रेंड्स, यहाँ से देख सकते हैं ये है इथोपिया, यहाँ से निकल रही है नीली नील नदी, और यहाँ पर नीचे आप देखेंगे ये है लेक विक्टोरिया, यानी कि विक्टोरिया झील। विक्टोरिया झील से निकल रही है सफ़ेद नील नदी, आकर ये दोनों मिलती हैं और आगे जाकर ये बन जाती है नील नदी। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि नील नदी का वरदान किस देश को कहा जाता है। नील नदी आगे जाकर कहाँ पर गिरती है? मेडिटेरियन सी में, यानी कि भूमध्य सागर में ये अपना जल गिराती है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किस देश की एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ एक समझौता किया है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, इजराइल के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस समझौते के बारे में। यह समझौता भारत में नागरिक यात्री विमानों को मल्टी मिशन टैंकर ट्रांसपोर्ट विमान में बदलने के लिए किया गया है। एच ए एल नए करार के तहत पूर्व स्वामित्व वाले नागरिक विमानों को कार्गो और परिवहन क्षमताओं के साथ हवाई ईंधन भरने वा, भरने वाले विमान में परिवर्तित करेगा। अब डिस्कस कर लेते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बारे में। स्थापना 1940 में हुई थी। मुख्यालय बेंगलोर कर्नाटक में है। वर्तमान सीएमडी हैं आर माधवन। यह दुनिया की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी एरोस्पेस और रक्षा कंपनियों में से एक है। अब डिस्कस करेंगे इजराइल के बारे में। मैप में आप लोग इजराइल की लोकेशन देख सकते हैं। इजराइल की राजधानी जेरूसलम है। मुद्रा है इजरायली न्यू सेकल। इजराइल के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नेफ्ताली बेनेट, जबकि राष्ट्रपति हैं इसाक हर्जोग। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि जॉर्डन सी से किन दो देशों की सीमा लगती है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, अलेक्जेंडर वुसिक को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुन लिया गया है? सर्बिया के राष्ट्रपति के रूप में। डिस्कस कर लेते हैं सर्बिया के बारे में। मैप में आप लोग सर्बिया की लोकेशन देख सकते हैं। सर्बिया एक लैंडलॉक देश है, जैसा कि आप सभी मैप में देख सकते हैं, जो दक्षिण पूर्व यूरोप में स्थित है। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है। मुद्रा है सर्बियाई दीनार, जबकि प्रधानमंत्री हैं एना वार्विक। राष्ट्रपति बन गए हैं अलेक्जेंडर वुसिक। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस राज्य में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में वन हेल्थ फ्रेमवर्क शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड राज्य में। आइए डिस्कस करते हैं वन हेल्थ प्रोजेक्ट के बारे में। मत्स्य पालन, पशुपालन एवं डेयरी मंत्रालय ने उत्तराखंड राज्य में वन हेल्थ सपोर्ट यूनिट द्वारा वन हेल्थ फ्रेमवर्क को लागू करने हेतु एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है। इसका उद्देश्य मानव स्वास्थ्य, पशु स्वास्थ्य, पौधों, मिट्टी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तंत्र जैसे विभिन्न विषयों के अनुसंधान और ज्ञान को कई स्तरों पर साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना है, जो सभी प्रजातियों के स्वास्थ्य में सुधार, उनकी रक्षा व बचाव के लिए जरूरी है। यानी कि ये सभी के स्वास्थ्य पर ध्यान देगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं पशु, मानव, एनिमल सबके स्वास्थ्य पर। आगे डिस्कस कर लेते हैं top five Uttarakhand latest current affair. कौन सी राज्य सरकार सीमावर्ती क्षेत्रों में इम्पेरी योजना लागू करने के लिए योजना बना रही है? उत्तराखंड सरकार। भारत का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क कहाँ पर है? उत्तराखंड में। उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? पुष्कर सिंह धामी ने। आसन कंजर्वेशन रिजर्व किस राज्य का पहला रामसर स्थल है? उत्तराखंड का। उत्तराखंड की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? Ritu Khanduri. Next question discuss करेंगे। प्रकृति जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था, किस क्षेत्र में जागरूकता पैदा करने के लिए शुभंकर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए प्लास्टिक प्रदूषण। जैसा कि आप लोग यहाँ से ट्रिक के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि प्लास्टिक का जो प्रदूषण है वो किसको नुकसान पहुंचाता है? पृथ्वी को। तो ये क्या है? प्रकृति। तो प्रकृति शुभंकर है। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसे किसने लॉन्च किया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने प्रकृति शुभंकर लॉन्च किया है, जो जीवन में छोटे बदलावों के बारे में जागरूकता फैलाता है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस देश ने हाइड्रोजन को जलाकर ग्रीन स्टील का उत्पादन करने के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी स्वीडन। इसमें कोकिंग कोल की जगह हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं स्वीडन के बारे में। मैप में आप लोग स्वीडन की लोकेशन देख सकते हैं। राजधानी स्टॉकहोम है, मुद्रा है स्वीडिश क्रोना, जबकि वर्तमान प्रधानमंत्री हैं मैगडेलेना एंडरसन। फ्रेंड्स याद रखिएगा कि यह स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री हाल ही में बनी है। आगे डिस्कस करेंगे, वैश्विक पर्यावरण के सवालों पर केंद्रित पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? स्टॉकहोम में। शांति के लिए दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार को छोड़कर बाकी सभी पुरस्कार कहाँ दिए जाते हैं? स्टॉकहोम में।
शांति नोबेल पुरस्कार कहाँ दिया जाता है? ओस्लो में। पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग का संबंध किस देश से है? तो फ्रेंड्स याद रखना है स्वीडन से। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, विश्व स्वास्थ्य संगठन के वायु गुणवत्ता डेटाबेस के अपडेट के अनुसार दुनिया का कितना प्रतिशत हिस्सा अस्वस्थ हवा में सांस लेता है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा। अब डिस्कस कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ के बारे में, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान अध्यक्ष हैं डॉक्टर टेड्रोस। सदस्य देशों की संख्या है एक सौ चौरानवे। दो हज़ार बाईस में विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम क्या है? अवर प्लेनेट अवर हेल्थ। विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे 8 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, एशियाई विकास आउटलुक 2022 के अनुसार 2023 और 24 में भारत की अनुमानित विकास दर क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 8%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में कोरोना के नए वेरिएंट एक्स ई के पहले मामले की सूचना मिली है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई महाराष्ट्र में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ के अनुसार नया एक्स ई वेरिएंट पहली बार 19 जनवरी को यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन में पाया गया था। यह दो अन्य ओमिक्रॉन वेरिएंट वी ए फर्स्ट और वी ए सेकंड का एक म्यूटेंट हाइब्रिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस मंत्रालय ने डोपिंग उन्मूलन के लिए यूनेस्को कोष में बहत्तर हजार एक सौ चौबीस अमेरिकी डॉलर का योगदान किया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए खेल मंत्रालय। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में खेल मंत्री कौन है। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। उन्नीस से उनतीस से इकतीस सितंबर 2019 के बीच पेरिस में आयोजित सेवन कोप के संकल्प के अनुसार राज्य दलों ने खेल में डोपिंग के उन्मूलन के लिए फंड के लिए यूनेस्को को अपने अपने देशों के नियमित बजट का एक प्रतिशत योगदान देने पर सहमति व्यक्त की थी। वर्तमान में युवा मामलों खेल मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर। तो फ्रेंड्स ये था आज का करंट अफेयर। अब डिस्कस कर लेते हैं डेली स्टैटिक gk डोज। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? फॉरवर्ड ब्लॉक की। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? 24 अप्रैल 1945 में।
संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? दो वर्ष के लिए। संविधान के किस आर्टिकल द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था? आर्टिकल 343 के तहत। सन 2016 में ओलंपिक कहाँ हुए थे? रियो डी जेनेरा में, जेनेरो में। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? तूफान का। भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? थार मरुस्थल। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? क्षिप्रा नदी के किनारे। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? मीथेन पाया जाता है। कल की क्लास का क्विक रिवीजन करेंगे। देश का सबसे ऊंचा ओपीडी मेडिकल टावर कहाँ बनेगा? राजस्थान के जयपुर में। सरस्वती सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? रामदरस मिश्रा को। भारत और किस देश के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास हाल ही में संपन्न हुआ? किर्गिस्तान के साथ। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग दिल्ली यूनिवर्सिटी और किस यूनिवर्सिटी में भीमा भोई पीठ स्थापित करेगा? गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी, जो कि कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश में पीले ट्यूलिप फूल की एक प्रजाति का नाम मैत्री रखा है? नीदरलैंड। किस राज्य सरकार द्वारा आपातकाल के दौरान जनता के लिए काउबी उथबी नामक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? तमिलनाडु सरकार द्वारा। प्रधानमंत्री ने किस राज्य के बेचराजी में प्रहलाद जी पटेल की 115वीं जयंती और उनकी जीवनी के विमोचन पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित किया? गुजरात। किस राज्य सरकार द्वारा कक्षा नौ से श्रीमद् भागवत गीता पढ़ाए जाने की घोषणा की गई है? हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की योजना शुरू की है? दिल्ली सरकार ने। हाल ही में लॉन्च क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक की लेखक कौन है? देविका रंगाचारी। गणगौर महोत्सव मुख्य रूप से किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? राजस्थान राज्य में। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और इन पॉइंट्स के बारे में डिटेल से जानना है तो कल की क्लास देख सकते हैं। कल की क्लास में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर डिस्कस करेंगे। किस देश के मुख्य न्यायाधीश ने फास्टर नाम से एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? भारत के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने। शोधकर्ताओं के एक समूह द्वारा किस देश में किए गए अध्ययन के मुताबिक पहली बार मानव रक्त में माइक्रोप्लास्टिक नामक प्लास्टिक के छोटे कणों का पता चला? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी नीदरलैंड। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी आर्टिकल 32 में।
भारत के संविधान को निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? आर्टिकल 19। भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? सूचना का अधिकार। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन है जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में कितने भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों की पहचान की है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में कितने नए जिलों के गठन की घोषणा की है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मंदिरों में कौन सी विशेषताएं मिस्र के मंदिरों के पलायन जैसा दिखती हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरानवे में गणेश महोत्सव किसने शुरू किया? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, भारत में रिमोट सैटेलाइट प्रोग्राम के जनक कौन हैं? तो इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। फ्रेंड्स, इस क्लास की PDF आप सभी को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM की लिंक मिलेगी, जिस पर आपको ये PDF मिल जाएगी। आप सभी फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। Thank you so much.